दोस्तों, कहते हैं ना कि किस्मत अगर खराब रहे तो हर तरफ से वाट लगती है इंसान की। अगर आप ऊंट पर बैठे हुए भी रहते हैं तो भी कुत्ता मूत कर चला जाता है साला। तो दोस्तों, आज हम जिस मूवी के बारे में बात करने जा रहे हैं, इस मूवी में आप एक ऐसे इंसान से मिलने वाले हैं जिसकी हर तरफ से लगी पड़ी रहती है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात करने जा रहा हूँ ट्रबल मूवी के बारे में, जिसे फाइनली रिलीज कर दी गई है नेटफ्लिक्स पर। दोस्तों, इस मूवी में आपको किसी भी तरह की कोई भी सेक्सुअल या फिर न्यूडिटी नजर नहीं आने वाली होगी, यानी कि इस मूवी को चाहे तो आप अपने पूरे फैमिली के साथ भी बैठकर देख सकते हैं। इसे हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में ही रिलीज की गई है। तो दोस्तों चलिए जानते हैं अब थोड़ा बहुत इस मूवी की स्टोरी के बारे में। तो दोस्तों इस मूवी की स्टोरी की अगर हम बात करें तो इस मूवी की स्टोरी की शुरुआत होती है एक ऐसे इंसान से जिसकी पत्नी उसे छोड़कर चली जाती है, उसकी बेटी उससे बीच बीच में मिलने के लिए आती है, लेकिन वो अपनी बेटी के ख्वाहिशों को पूरा नहीं कर पाता है क्योंकि उसकी आर्थिक स्थिति भी बहुत ही ज्यादा तंगी चल रही होती है, यानी कि उसकी माली हालत बहुत ही ज्यादा खराब चल रही होती है। इसी बीच वो एक शॉप में काम कर रहा होता है। एक दिन अचानक से ही वो एक टीवी डिलीवरी करने जाता है एक महिला के घर, और वहीं पर जाते ही एक बवाल खड़ा हो जाता है। उस औरत के हस्बैंड को कोई मारकर चला जाता है और इल्जाम बेचारे इस गधे पर आ जाता है, और ये गधा अपने आप को किस तरह बेकसूर साबित करता है यह जानने के लिए आपको इस मूवी को एक बार जरूर देखना चाहिए। दोस्तों इस मूवी में आप एक ऐसे इंसान से मिलने वाले हैं जिसकी किस्मत खराब से भी ऊपर है, यानी कि दोस्तों इस तरह की किस्मत एटलीस्ट भगवान किसी को ना दे। तो दोस्तों ये एक ऐसा इंसान है जो कि कोई भी अच्छे काम को पूरी तरह से बिगाड़ कर रख सकता है, यानी कि वो सोच तो रहा होता है कि कुछ अच्छा करे, लेकिन हो जाता है उसके साथ सबसे बुरा, और यही चीज आप इस मूवी में भी देखने वाले हैं। तो दोस्तों फाइनली अब बात करते हैं इस मूवी की प्रेजेंटेशन के बारे में। तो दोस्तों ये मूवी एटलीस्ट आपको किसी भी जगह पर बोर होने का मौका तो बिल्कुल भी नहीं देने वाली होगी, यानी कि इसे देखते वक्त इस मूवी को आप पूरी तरह से एंजॉय करने वाले होंगे और आप ये बार बार भगवान से दुआ मांगेंगे कि इस तरह की फूटी हुई किस्मत एटलीस्ट भगवान किसी को ना दे। तो दोस्तों अब बात करते हैं इस मूवी की रेटिंग के बारे में। तो दोस्तों अगर मैं इस मूवी को रेटिंग दूं तो मैं इसे रेटिंग दूंगा 5 में 3.8 स्टार, क्योंकि दोस्तों ये मूवी मेरे लिए रही काफी हद तक अच्छी। मूवी में अच्छी खासी कॉमेडी भी आप इंजॉय करने वाले होते हैं, प्लस इस मूवी में आप अच्छा खासा सस्पेंस भी इंजॉय करने वाले होते हैं। हल्की फुल्की एक्शन इस मूवी में डाली गई है और उन एक्शंस को आप अगर थोड़ा बहुत इग्नोर भी कर देते हैं तो भी कोई फर्क नहीं आता है, क्योंकि इस मूवी में आप अच्छा खासा सस्पेंस और अच्छी खासी कॉमेडी इंजॉय करने वाले होते हैं। तो दोस्तों अगर आप सोच रहे हैं कि इस मूवी को हम देखें या ना देखें, तो दोस्तों ये मूवी वो तो जरूर देखें जो कि कुछ अच्छा करने की चाह तो रखते हैं, लेकिन हर बार उनके साथ बुरा ही होता है, यानी कि वो काम को जितना ज्यादा ठीक करने की कोशिश कर रहे होते हैं किस्मत उनकी लगाकर चली जाती है। तो दोस्तों ये मूवी मेरे वो दोस्तों जरूर देखें। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आज का ये सिंपल रिव्यू आपको बहुत ही ज्यादा पसंद आया होगा। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।